Hello student, once again you are most welcome in this class in which I am going to teach you environment of class 4, that is workbook of environment class 4, chapter is 7, adaptation in animals, अर्थात जंतुओं में अनुकूलन। इससे पहले हम आपको वन से लेकर सिक्स तक चैप्टर पढ़ा चुके हैं, उनकी भी लिंक आपको इस वीडियो की डिटेल में मिल जाएगी, वहाँ से भी अगर आपने अभी किसी चैप्टर को नहीं देखा तो आप देख सकते हैं। आज पढ़ने वाले हैं चैप्टर सेवन जंतुओं में अनुकूलन। अर्थात अनुकूलन क्या होता है, जैसे जब मौसम परिवर्तित होता है तो उस मौसम में अगर हम अपने को ढाल पाते हैं तो मुख्य रूप से इसी को अनुकूलन कहते हैं। अगर हम उस मौसम में अपने को नहीं ढाल पाते हैं तो हमारी फिर मृत्यु होना तय है या हम बीमार पड़ जाएंगे। तो आप इसमें लिखेंगे क्या कि अनुकूलन किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। फर्स्ट क्वेश्चन है, अनुकूलन किसी विशेष वातावरण में सुगमतापूर्वक जीवन व्यतीत करने एवं वंश वृद्धि के लिए जीवों के शरीर में रचनात्मक एवं क्रियात्मक स्थायी परिवर्तन की प्रक्रिया को ही कहते हैं। तो इतना आपको अनुकूलन के फर्स्ट क्वेश्चन में हमें लिखना है। यानी एडेप्टेशन क्या होता है, तो सीधी सी बात यह है कि जब जैसे विंटर आ रही है तो विंटर में रहने लायक अगर अपने आप बदल पाते हैं तो यही अनुकूलन होता है। अब बहुत तेज़ गर्मी आने वाली है, गर्मी में रहने लायक अगर अपने आप को आप बदल पाते हैं तो ये अनुकूलन कहा जाता है। समझते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड है, यह जानवर अनुकूलन ना कर सके तो क्या होगा? तो उसका रिजल्ट यही है, अगर कोई भी जानवर अनुकूलन नहीं कर सकता तो उसकी डेथ होना तय है। तो आप इसमें लिख सकते हैं, यदि कोई जानवर किसी विशेष वातावरण जैसे गर्मी, वर्षा और जाड़ा में रहने लायक अपने आप को बदल नहीं पाते हैं तो उन जानवरों की मृत्यु हो जाती है। उन जानवरों की मृत्यु हो जाती है। आप इसमें इतना लिख सकते हैं। अर्थात हम जब उस मौसम में रहने लायक अपने को नहीं ढाल पा रहे हैं तो कोई ना कोई बीमारी हो जाएगी जिससे हम डेथ को पाएंगे। अगला क्वेश्चन है, निवास स्थान के आधार पर निम्नलिखित जीव जंतुओं को आप वर्गीकृत करिएगा। निवास स्थान मतलब होता है स्थलीय जीव यानी ज़मीन पर रहने वाले, जलीय जीव पानी में रहने वाले, उभयचर ऐसे जीव होते हैं जो आपके पानी में भी रह लेते हैं और ज़मीन पर भी रह लेते हैं, वो उभयचर बोले जाते हैं। नभचर होते हैं जो आकाश में विचरण करने यानी पक्षी आ जाती है इसमें। तो यहाँ पर बहुत से जानवर पक्षियों के नाम दिए गए, उनमें से आपको छटनी करके इस कॉलम में लिखने हैं। तो इसमें से गाय, ऊंट, सांप, चूहा, बाघ, हिरन, शेर, आदमी, ये सब जो है स्थलीय जीव हैं यानी ज़मीन पर रह सकते हैं, रहते हैं। और जलीय जीव में इसमें से केवल मछली और व्हेल आ जाएगी। और उभयचर में ऐसे जीव लिखने हैं जो दोनों जैसे जगह रह सकते हैं, जैसे मेढक है, केकड़ा है, बतख है, कछुआ है, मगरमच्छ है। ये ज़रूरत पड़ने पर ज़मीन पे भी आ जाते हैं और पानी में भी चले जाते हैं। नभचर होते हैं, इसमें जो पक्षी दिए गए हैं जैसे कबूतर है, मोर है, ये पक्षियों के नाम है, तो वो आप इसमें लिखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन फोर है, मीना ने नभचर जीवों का समूह बनाया। नभचर का मतलब होता है जो आकाश में रहते हैं या पेड़ पौधों पर रहते हैं, आकाश में उड़ते हैं। तो गौरैया, कबूतर, चींटी। अब गौरैया कबूतर तक तो ठीक था, लेकिन चींटी उड़ नहीं सकती। मोर, मछली, चमगादड़। अब चींटियाँ उड़ सकती हैं लेकिन नभ में रहती नहीं, रहती ज़मीन में बिल बना करके हैं, तो इसलिए वो नभचर में नहीं आएंगी। मोर, मछली, चमगादड़। अब देखो मोर उड़ सकता है, चमगादड़ उड़ सकता, लेकिन मछली नहीं उड़ सकती, तो ये भी सही नहीं होगा। चमगादड़, गौरैया, तोता तीनों ही पक्षी हैं और जो उड़ सकते हैं। और इसमें मक्खी, मच्छर, लेकिन हिरन नहीं उड़ सकता, तो एक ये वाला सही होगा। नीचे दिए गए जंतुओं का आवास के आधार पर वर्गीकरण करना, जैसे मछली है, मेढक है, मगरमच्छ है, कछुआ और कौवा, ये कहाँ रहते हैं? तो मछली रहती जलचर, तो जलचर वाले कॉलम लिख दिया। नभचर में कौवा रहता है और उभयचर में मेढक, मगरमच्छ और कछुआ, ये उभयचर में जाते हैं, यानी जल और ज़मीन दोनों पर रह सकते हैं। मछली के शरीर पर किसका आवरण होता है और क्यों, ये आपको बताना है। तो ये जो आवरण होती है शल्क होते हैं, यानी जब आप उसको मछली की त्वचा हटाएंगे तो आपको हल्के हल्के जैसे छोटे छोटे सिक्के टाइप शल्क मिलेंगे और वो शल्क बहुत चिकने होते हैं, जिसकी वजह से मछली पानी में आसानी से तैर पाती है क्योंकि उसका शरीर चिकना रहता है। तो हम इसमें लिखेंगे मछली के शरीर पर शल्कों का आवरण होता है, शल्क चिकने होते हैं जिससे मछली पानी में आसानी से गमन कर पाती है। इसी प्रकार से अगला है, आसानी से तैरने के लिए मछली की बनावट कैसी होती है। देखिए मछली की बनावट, पक्षियों की बनावट और जो एरोप्लेन होता है इनकी बनावट हमेशा एक जैसी होती है, यानी धारा रेखित। धारा रेखित का मतलब होता है आगे का जो हिस्सा होता है वो पतला होगा, जो हवा को या पानी को चीर पाता है। तो आसानी से तैरने के लिए मछली की बनावट धारा रेखित होती है, केवल इसमें इतना लिखना है। मछली की पूंछ का क्या कार्य होता है? देखो मछली की पूंछ कई आकार की होती है, मतलब एक आकार की मछली पूंछ नहीं होती, अलग-अलग आकार होते हैं, जिससे वह पानी में तैर सकती है, मुड़ सकती है और पानी में अगर छलांग लगाना हो तो पूंछ का ही सहारा लेना पड़ता है। तो पानी में तैरने, पानी में मुड़ने और छलांग लगाने के काम में उनकी पूंछ आती है। मछली का आकार उसे पानी में रहने के लिए किस तरह उपयोगी बनाता है, यानी एक तरीके से जो मछली का आकार है पानी में रहने के लिए अनुकूलित होता है। तो मछली का आकार धारा रेखित होता है, यानी स्ट्रीमलाइंड जिसे कहते हैं। मछली का आकार धारा रेखित होता है जिससे मछली पानी में आसानी से तैर पाती है। पक्षियों और जंतुओं का आकार समान होते हुए पक्षी पानी में क्यों नहीं तैर सकते? अब ये वजह आगे देखो, धारा रेखित पक्षी भी होते हैं और धारा रेखित मछली भी होती है, यानी स्ट्रीम स्ट्रीमलाइंड बॉडी फिश और बर्ड दोनों की होती है, लेकिन मछलियाँ पानी में रह सकती हैं लेकिन पक्षी नहीं रह सकते। इसकी वजह केवल यही है कि जो मछली होती है वो पानी में उसके गिल होते हैं जो पानी में श्वसन कर पाती है। पक्षियों के गिल नहीं होते हैं, पक्षियों की नाक होती है, उससे मतलब एक सिर पर छिद्र होते हैं जिनकी वजह से वह सांस लेते हैं और पानी में सांस नहीं ले सकते, अतः पानी में पक्षी नहीं तैर सकते। तो हमें लिखना है पक्षियों और जलीय जंतुओं के आकार समान होते हैं लेकिन पक्षी नहीं तैर सकते, क्योंकि पक्षी सांस, पक्षी जो सांस है फेफड़ों से लेते हैं, जबकि मछली गलफड़ों से लेती है, यानी गिल से।
और मछली का जो तैरने के लिए छोटे छोटे पर होते हैं, पक्षियों के ऐसे पंख होते हैं फड़फड़ा के पानी में नहीं चला पाएंगे उनको, तो ये भी एक वजह हो जाएगी। पानी में रहने वाले सजीव कैसे सांस लेते हैं, अब ये बताना आपको, मगरमच्छ कैसे सांस लेता है, केकड़ा है, मेढक है, व्हेल और डॉल्फिन, ये पानी में तो रहते हैं लेकिन सांस लेने की सबकी जो मैकेनिज्म होती है वो सबकी अलग अलग होती है, सबकी एक जैसी नहीं होती है। मगरमच्छ क्या है, मगरमच्छ जो होता है वो सांस नाक से ही लेता है, यानी फेफड़े से। नाक से लेने का मतलब है कि वह फेफड़े से सांस लेता है, अर्थात मगरमच्छ बहुत देर तक पानी में डूबा नहीं रह सकता, उसे सांस लेने के लिए अपने मुंह को हल्का ऊपर निकालना ही पड़ता है। इसी प्रकार से जो केकड़ा होता है, ये दोनों इसके भी गलफड़े होते हैं, मछली की तरह केकड़े के भी गलफड़े होते हैं। केकड़ा गलफड़ों से और फेफड़े दोनों से सांस लेता है, अर्थात नाक से भी सांस लेता है और इसके गिल भी होते हैं। मेढक, मेढक के गलफड़े नहीं होते, मेढक की नाक होती है और मेढक त्वचा से भी सांस लेता है। त्वचा से सांस लेने की जरूरत कब पड़ती है, जब मेढक पानी में अंदर होता है या किसी कीचड़ में बैठा हुआ तो अपनी स्किन से सांस लेगा, और जब बाहर ज़मीन पर है तो वह नाक से सांस लेगा। इसलिए मेढक की त्वचा हमेशा गीली रहती है कि वह त्वचा से सांस लेता है। व्हेल और डॉल्फिन ये फेफड़े सांस लेते हैं, ये और मछलियों की तरह मछली नहीं होती जो गलफड़ों सांस लेती हों। ये पानी में अंदर जाएंगे शिकार पकड़ने के लिए और फिर सांस लेने के लिए इन्हें अपना मुंह बाहर लाना पड़ता है, तो सांस बाहर से ही लेते हैं। नेक्स्ट है, ये कह रहे हैं चित्र में दिए गए जानवर के पैरों की क्या विशेषता, आपको इसके पैर देख के इनकी विशेषता बतानी और ये विशेषता उसको पानी में रहने के लिए कैसे मदद करती है, यानी पानी में रहने के लिए इस पक्षी के पैरों की एक अनुकूलता है, इस अनुकूलन की वजह से ये पक्षी पानी में तैर पाता है। तो आप इसमें लिखेंगे क्या, देखिएगा पहले इसके पर देख, ये पंजे देखिएगा, ये पंजे कैसे हैं, ये बीच में जो पंजे हैं उनके बीच की जो जगह है वो भी एक पतली झिल्ली टाइप खाल होती है उससे भरी हुई है, अर्थात क्या बन जाता है, इसे वेव नेट कहते हैं, इसे यानी पतवार कह सकते हैं। जैसे नाव चलाने के लिए पतवार की ज़रूरत पड़ती है तो उसी तरीके से इनके पंजे भी चकले हो जाते हैं जो तैरते वक्त पानी को पीछे हटाने का काम करते हैं। तो आप इसमें लिखेंगे क्या कि इस पक्षी के पंजों के बीच खाली जगह में पतली खाल से, जो खाली जगह वो पतली खाल से जुड़ी हुई है। जैसे एक नाविक नाव को पतवार की सहायता से चलाता है, उसी प्रकार से इस पक्षी की के पतवार का काम, ये जो पक्षी के पंजे हैं पतवार का काम करते हैं जो इसे पानी में तैरने में सहायक होते हैं। इतना आप इसमें लिख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जलीय जीव का अनुकूलन नहीं है? अनुकूलन गलफड़े अनुकूलन, मछली में अनुकूलन होता है। मीन पंख यानी मछली के जो पंख पर होते हैं वो भी उसका अनुकूलन होता है। मछली की त्वची चिकनी त्वचा ये भी उसका एक अनुकूलन होता है। लेकिन दांत, दांतों की के लिए कोई ज़रूरत नहीं है, उसके दांत हैं या नहीं हैं, तो ये अनुकूलता से निर्भर नहीं होते हैं। तो आप इस पर टिक कर देंगे। अब इसमें आपको क्या लिखना है, मेढक अपना रंग क्यों बदलता है, इसको देखिएगा। मेढक के रंग बदलने की वजह क्या होती है, या तो उसका किसी से झगड़ा हो रहा हो, या फिर जैसे मानसून सीजन में मादा मेढकी को लुभाने के लिए अक्सर नर मेढक अपना रंग बदल लेते हैं। तो आप इसमें लिखेंगे कि जब इनकी सीजन होती है, मतलब मानसून सीजन में मादा मेढकी को लुभाने के लिए अक्सर नर मेढक अपना रंग बदल लेते हैं। ये मेढकों की ब्रीडिंग का समय होता है, आप इसमें इतना लिख सकते हैं। मेढक पानी और ज़मीन दोनों जगह सांस ले सकता है, क्यों? इसमें ये आपको लिखना है। तो दोनों जगह सांस क्यों ले, क्योंकि मेढक एक उभयचर प्राणी है। तो आप इसमें लिखेंगे कि मेढक एक उभयचर वर्ग का जंतु है, इसलिए यह पानी और ज़मीन दोनों जगह सांस ले सकता है। जब मेढक पानी या कीचड़ में होता है तो वह अपनी त्वचा से सांस लेता है, और जब मेढक पानी के अंदर होता है तो वह अपनी, तो जब पानी और कीचड़ में होता है तो त्वचा से सांस लेता है, लेकिन जब पानी मेढक ज़मीन पर होता है तो वह नाक से सांस लेता है। तो इतना आप इसमें लिखेंगे। पक्षी का आकार उसे उड़ने में कैसे मदद करता है? तो पक्षी का आकार कैसा होता है? पक्षी का आकार होता है धारा रेखित। पक्षियों का आकार धारा रेखित है, मतलब पक्षियों का आकार धारा रेखित होता है। पक्षियों के दो पंख और एक लंबी पूंछ होती है। लंबी पूंछ हवा में मुड़ने में सहायक होती है और धारा रेखित शरीर होने से वह हवा को काट पाते हैं, इसलिए पक्षी का शरीर जो है उसे हवा में उड़ने में सहायक होता है। तो इतना आप इसमें लिख सकते हैं। पक्षियों की पूंछ का क्या आकार होता है वो आपको इसमें लिखना है। केवल पक्षियों की पूंछ मुड़ने में या डाल या जब ज़मीन पर पक्षी बैठे होते हैं तो शरीर का बैलेंस बनाने के काम में आती है, यानी शरीर का संतुलन बनाने के काम में आती है। केवल आपको इसमें इतना लिखना है। क्या पक्षियों में दांत पाए जाते हैं? पक्षियों में दांत नहीं पाए जाते हैं, पहली बात। तो इसमें कार्ड से समझाने के लिए आप लिखेंगे कि पक्षियों में दांत नहीं होते हैं, इसके बजाय उनके सिर पर चोंच या गिल होते हैं जो उन्हें भोजन को चोंच से मारने में मदद करते हैं, भोजन को उठाने और उसे निगलने में सहायक होते हैं। तो इतना आप इसमें लिख पाएंगे। पक्षियों के पर और पंख किस तरह से उपयोगी होते हैं, आपको इस सवाल का जवाब देना है कि पर और पंख मतलब दोनों एक ही चीज़ है, पर कहिएगा चाहे पंख कहिएगा, पैर नहीं लिखा हुआ है, यानी पक्षियों के केवल आप ये लिख सकते हैं पक्षियों के पंख किस तरह के से उपयोगी होते हैं। तो पक्षियों के पंखों के केवल दो ही काम होते हैं, एक तो उड़ने में सहायक रखते हैं और ठंडे मौसम में उन्हें गर्म रखने में भी मतलब सहायक होते हैं, एक तरीके से गर्म कपड़े का काम करते हैं। तो आप इसमें लिखेंगे कि पक्षियों के पर और पंख उन्हें उड़ने व शरीर को गर्म रखने में सहायक होते हैं। पक्षियों की हड्डियाँ कैसी होती हैं? तो पक्षियों की देखो हड्डियाँ कैसी होती हैं, पक्षियों की हड्डियाँ पतली होती हैं और अंदर से खोखली होती है, जिनमें हवा भरी रहती है, जिसकी वजह से इन पक्षियों का वो जो वजन है वो कम रहे और हवा में उड़ पाए। तो आप शॉर्ट में इसमें लिख देंगे थोड़ा सा, पक्षियों की हड्डियाँ पतली और अंदर से खोखली होती हैं और खोखली हड्डियों में हवा भरी रहती है, जिससे पक्षियों का वजन कम होने से उन्हें उड़ने में आसानी रहती है।
और यहाँ पर कुछ नीचे पक्षी उनके पैरों के चित्र दिए, पक्षी दिया गया जैसे ये, इसके पैर का चित्र दिया गया। तो पैर किस प्रकार मदद करते हैं और चोंच कैसे मदद करती है, दोनों के बारे में आप इसमें इतना इतना थोड़ा थोड़ा लिखते जाएंगे। तो देखिएगा इस पक्षी के बारे में इसमें क्या लिखेंगे, लंबे नुकीले नाखून वाले पंजे पेड़ की डाल पकड़ने में सहायक होते हैं। जैसे देखो ये है, ये कहीं भी पेड़ पर पतली डाल पर भी आराम से लटक सकते हैं। जैसे देखिएगा ये इस प्रकार से पक्षी लटका है, तो आप इसमें इतना लिखेंगे कि लंबे नुकीले नाखूनों वाले पंजे पेड़ की डाल पर डाल पकड़ने में सहायक होते हैं और लंबी नुकीली पतली चोंच जो टहनियों में पतले छिद्र होते हैं उनके अंदर से कीड़े मकोड़े निकालने में मदद करते हैं। आप इसमें इतना लिखेंगे। इसी प्रकार से इसके बारे में लिखेंगे, पतवार के समान तो देखिएगा इसके पैर हैं, तो जो उसे पानी में तैरने में सहायक होंगे और इसकी चोंच जो है छोटी और चपटी है जो उसे शिकार पकड़ने में सहायक होगी। और ये देखिएगा चित्र गिद्ध का है, इसके पंजे बहुत मोटे भी होते हैं और भारी पंजा होता है जो मोटी डाल पर भी इसे बैठने में इसकी मदद करता है। और इसकी चोंच मोटी मजबूत और आगे से बहुत शार्प होती है जो मांस को फाड़ने में सहायक होती है। और यहाँ पर एक गौरैया का चित्र दिया गया है। तो गौरैया के पंजे थोड़े बहुत छोटे और पतले होते हैं, तो ये इसको शरीर में कोई ज़्यादा वजन भी नहीं होता है, तो जो पंजे इसके होते हैं वो छोटी छोटी टहनियों को पकड़ने या उन पर बैठने में सहायक होते हैं। और छोटी नुकीली चीज़ छोटे छोटे कीड़े मकोड़े और दानों को चुनने में सहायक होती है। इतना आप इसमें लिख पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चूहा और सांप जैसे रेगिस्तानी जानवरों में अनुकूलन कैसे पाया जाता है। तो इसमें जगह बहुत छोटी दी गई, लेकिन आपको थोड़ा ज़्यादा लिखना पड़ेगा इसमें कि इनके अनुकूलन के लिए काफ़ी वजह होती है, तब ये ऐसी जगह रह पाते हैं जहाँ पानी और ठंडक नहीं होती है। तो आप इसमें लिखेंगे रेगिस्तान में पाए जाने वाले जानवर जैसे कंगारू है, चूहा है, सांप है, छिपकली है आदि अपने आवास के लिए अनुकूलित होते हैं, यानी रेगिस्तान में रहने के लिए अनुकूलित होते हैं। एरिजोना के रेगिस्तान में पाया जाने वाला कंगारू और चूहा अपने जीवन में कभी पानी नहीं पीता है, तो उसके रेगिस्तान में रहने की एक ये अनुकूलता होगी, उसे पानी की पूरे जीवन जरूरत नहीं है। इसमें पानी के संरक्षण के लिए अपने मूत्र को केंद्रित करने की क्षमता होती है, यानी टॉयलेट इनको नहीं आती एक तरीके से। तो जब टॉयलेट ही नहीं आएगी, पानी शरीर में रुका रहता। दूसरे, इनकी शरीर की त्वचा इतनी मोटी होती है कि इन्हें गर्मी में पसीना नहीं निकलता है, जिसकी वजह से जो भी इनके अंदर ब्लड में पानी है या जो पानी कहीं पीने को मिल भी जाता है तो वह पानी जल्दी शरीर से बाहर नहीं निकलता है। तो ये इनकी रेगिस्तान में रहने की सबसे बड़ी वजह होती है। त्वचा थोड़ी मोटी होती है जो उनको गर्मी नहीं लगने देती, और उसके अंदर होता गर्मी क्यों नहीं लगती है, त्वचा के अंदर फैट होता है, चर्बी, जिसकी वजह से इन्हें गर्मी नहीं लगती, गर्मी नहीं लगती पसीना नहीं बनता। जो पानी मिल भी जाता तो काफ़ी देर तक इनके शरीर में बना रहता और टॉयलेट बहुत कम बनने देते शरीर में, और बन भी जाते तो उसको केंद्रित रखते करते नहीं हैं। तो ये कई वजह हैं इनके रेगिस्तान में रहने की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेगिस्तान में रहने वाली लोमड़ियों के कान बड़े होते हैं, इस अनुकूलन में इस इस अनुकूलन से उन्हें क्या मदद मिलती है। देखिएगा कान बड़े होते हैं, अब इसकी क्या वजह हो सकती है कि इनके कान बड़े क्यों होते हैं। देखो दो वजह हैं मुख्य कि रेगिस्तान में पाए जाने वाली लोमड़ी के कान बड़े क्यों होते हैं, ये हमसे पूछा जा रहा है। तो इसकी दो वजह, एक है रेगिस्तान में गर्मी अधिक होती है तो बड़े कान पेट की गर्मी को बाहर निकलने, मतलब पेट की जो गर्मी होती है वो बाहर निकलने में सहायक होते हैं, यानी इनका रेडिएटर का काम करते हैं बड़े कान। एक तो ये वजह हो जाएगी। दूसरी ये हो जाती है जहाँ पर टेम्परेचर अधिक होता है वहाँ हवा बहुत विरल हो जाती है, और जहाँ पर विरल माध्यम होगा, दो माध्यम होते हैं, एक सघन माध्यम होता है, एक विरल माध्यम होता है। तो जब विरल माध्यम होगा तो वहाँ साउंड की स्पीड कम हो जाएगी, यानी दूर से कहीं साउंड आ रही है तो उसकी बहुत कम स्पीड होगी। बड़े कान जब इनके होंगे तो वह दूर से धीरे साउंड भी आ रही है तो उन्हें सुनने में सहायक होते हैं, जिन्हें जिससे इन्हें अपने शिकार पकड़ने में मदद मिलती है। ये दो वजह हैं जिसकी वजह से रेगिस्तान में पाए जाने वाली लोमड़ी के कान बड़े होते हैं। एक तो उनके शरीर का रेडिएटर काम करते हैं, यानी शरीर में पेट के अंदर की जो गर्मी है कानों से बाहर निकलती रहती है। दूसरा, वहाँ स्पीड कम हो जाती है ध्वनि की, जो उनके सुनने में मदद करते हैं। और अगला क्वेश्चन है।